बिहार के पटना स्थित जू में बाघ के नन्हे शावकों की मीठी दहाड़ सुनने के लिए हर कोई बेचैन है। चार नन्हे शावकों के जन्म के बाद अब बाघों की संख्या पांच से बढ़कर नौ हो गई है। बाघिन संगीता ने इन शावकों को जन्म दिया है। आपको बता दें, इन नन्हे शावकों के माता-पिता नकुल और संगीता को साल 2019 में तमिलनाडु के अरिगनर अन्ना जूलॉजिकल पार्क से पशु विनिमय कार्यक्रम के तहत संजय गांधी बायोलॉजिकल पार्क यानी पटना जू लाया गया था। इन नन्हे मेहमानों के आने से जू प्रशासन के साथ-साथ घूमने आने वाले लोग भी उत्साहित हैं। नए शावकों को देखने के लिए सैलानियों की भीड़ उमड़ रही है। जू प्रशासन नन्हे शावकों का नामकरण 29 जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे पर करेगा। चारों शावक स्वस्थ हैं और जमकर खेल कूद रहे हैं। वे अपनी मां के साथ मस्ती करते दिख रहे हैं। शावकों की मां उनका अच्छे से ख्याल रख रही है, जबकि जू प्रशासन शावकों पर लगातार नजर बनाए हुए है। सीसीटीवी कैमरे के जरिए 24 घंटे नए मेहमानों पर जू प्रशासन द्वारा नजर रखी जा रही है। पटना जू में चार नए मेहमानों के आने से यहां बाघों की संख्या पांच से नौ हो गई है। पहले जू में पांच बाघ और चार बाघिन थे। पटना जू में इससे पहले भी शावकों का जन्म हो चुका है। साल 2012 में स्वर्णा नामक बाघिन ने तीन शावकों को जन्म दिया था। हालांकि तीनों शावकों की मौत हो गई थी। इसके बाद इस जू में चार शावकों का जन्म हुआ था। इनमें तीन शावकों की मौत हो गई थी। दो महीने पहले इन नन्हे शावकों को संगीता नाम की बाघिन ने जन्म दिया है।